नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Band Width और Quality factor को डिस्कस करने वाले हैं Series Resonant circuit के लिए। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, आपको पता है सीरीज एलसीआर सर्किट के बारे में। ओके, उसी सीरीज एलसीआर सर्किट को जब आप एक पार्टिकुलर फ्रीक्वेंसी, Resonant फ्रीक्वेंसी के लिए चेक करते हो, ओके, तो उसे कहते हैं Series Resonant circuit. ठीक है, तो इस Series Resonant circuit के लिए हम लोग Band Width का जो एक्सप्रेशन होगा वो कैसे डिराइव करेंगे वो देखेंगे आज के इस वीडियो में। साथ ही साथ Band Width को Quality factor से क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स ऑब्टेन करेंगे। ठीक है मेरे प्यारे व्यूअर्स, देखिए यहाँ पर स्टार्ट करने से पहले, है ना, मतलब स्टार्ट करने से पहले हम लोग यहाँ पर एक ग्राफ लिए हैं करंट और एंगुलर फ्रीक्वेंसी के बीच। ठीक है, ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं एंगुलर फ्रीक्वेंसी को हम लोगों ने ओमेगा से डोनेट किया है। देखिए एफ से भी फ्रीक्वेंसी को डोनेट करते हैं और ओमेगा से भी। जो फ्रीक्वेंसी आपका ओमेगा से डोनेट होता है उसका यूनिट रेडियंस में होता है और जो एफ से डोनेटेड होता है उसका जो यूनिट होता है वो हर्ट्ज में होता है। ठीक है, सो यहाँ पर अगर आप इस पूरे ग्राफ को अच्छे से ऑब्जर्व करें तो आप देख पा रहे हैं कि हमारा जो ग्राफ है, ओके, ये हमें ये बता रहा है कि जिस जैसे जैसे अपना जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे करंट भी क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। और जैसे ही फ्रीक्वेंसी Resonant फ्रीक्वेंसी अर्थात ओमेगा नॉट पर पहुंचता है, ओके, करंट क्या हो जाता है, मैक्सिमम हो जाता है। और फिर जैसे ही Resonant फ्रीक्वेंसी से वो थोड़ा और ऊपर जाता है फिर आपका करंट जो है डिक्रीज होने लगता है। ये हमें इस ग्राफ से पता चल रहा है। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, हम लोगों ने ये चीज़ पढ़ा था Series Resonant circuit में कि Resonant फ्रीक्वेंसी पर जो करंट होता है सर्किट में वो मैक्सिमम होता है, क्योंकि जो इंपिडेंस होता है इस Resonant फ्रीक्वेंसी पर वो मिनिमम होता है। तो मान लेते हैं जो करंट है यहाँ पे वो आई नॉट है, तो ये आपका इक्वल होगा किससे, ई बाई जेड से। ई मान लेते हैं कोई पावर सोर्स होगा जो Series Resonant circuit में अप्लाई किया हुआ है, और जेड आपका टोटल इंपिडेंस या टोटल कॉम्प्लेक्स इंपिडेंस। ठीक है, अब चूंकि हमारा जो Series Resonant circuit है वो बहुत ही लो इंपिडेंस प्रोवाइड करवाता है Resonant फ्रीक्वेंसी पर जो करंट्स या वेव्स होती हैं, ओके, तो वो बेसिकली आपका आर से इक्वल होता है। तो यहाँ पे जेड की जगह आप आर ले लो, ई बाई are. सो जो आपका Resonant फ्रीक्वेंसी पर करंट होगा वो होगा I naught is equal to E by R, कुछ ऐसा।
ओके, और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हम लोगों ने रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी सिर्फ, अ, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के लेफ्ट में एक फ्रीक्वेंसी लिया है ओमेगा वन और राइट में एक फ्रीक्वेंसी लिया है ओमेगा टू। बेसिकली हम लोग किए क्या है, हम लोग एक रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं ओमेगा वन से ओमेगा टू। ओके, और इसी रेंज के बीच जो है आपका रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी लाई कर रहा है, ठीक है, इसी रेंज के बीच। तो यहाँ पर आप एक चीज़ ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि ओमेगा वन पर जो करंट है, ओके, इस ग्राफ के अकॉर्डिंग, और ओमेगा टू पर जो करंट है, ये दोनों सेम है, अगर आप गौर से यहाँ पर ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे तो। चलिए इसको, इस करंट को हम लोग आई प्राइम से डोनेट कर देते हैं। और ये तो जो फ्रीक्वेंसीज हम लोग लिए हैं ओमेगा वन और ओमेगा टू, ठीक है, ये क्या एक बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसीज है। इसी बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसी के बीच अपना ये जो ओमेगा नॉट है, जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, वो लाई कर रहा है। और जो ओमेगा वन और ओमेगा टू पर जो करंट्स होता है वो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर जो करंट है उससे क्या होता है, one by under root two times होता है, है ना। समझिएगा, ये जो यहाँ पर, यहाँ पर इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर जो करंट है, ये एक्चुअली में जिसे हम लोग आई प्राइम से डोनेट कर रहे हैं, ये क्या होता है, one by under root two times the current at resonant frequency. जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर करंट होगा that is I not. तो ये आई प्राइम जो है आप इस प्रकार से भी लिख सकते हो, one by under root two E by R, और चाहो तो इस प्रकार से भी I prime is equal to E by under root two R, कुछ ऐसे। ये चीज़ें आप समझ पा रहे हैं, ठीक है। ऐसे ये चीज़ें तो डायरेक्ट बुक्स में ग्राफ में दिया हुआ रहता है, ठीक है। सो अपना ये जो दो क्या है कह सकते हो, दो एक्सट्रीम पॉइंट्स जो है एक बैंड का, एक बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसीज का जो एक्सट्रीम पॉइंट्स है ओमेगा वन और ओमेगा टू, इस पर जो करंट है वो one by under root two times है कित, आ, किसके, जो करंट आपका रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर था। बट थोड़ा सा ध्यान में लाइए मेरे प्यारे व्यूअर्स, हम लोगों ने क्या कहा था, बट हम लोगों ने ये कहा था कि रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर जो आपका, अ, इम्पिडेंस होता है वो तो चलिए आर से इक्वल होता है, ओके ठीक है, चलिए भैया मान लिए। लेकिन रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के अलावा जो भी फ्रीक्वेंसीज है उस पर जो इम्पिडेंस होता है वो तो हम लोगों ने देखा था कि इससे इक्वल है R plus J omega L minus one by omega C, इससे इक्वल था, ये देखा था हम लोगों ने। आपको याद होगा Series Resonant circuit वाले वीडियो में हम लोगों ने कहा था कि रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर जो इम्पिडेंस होता है वो आर से इक्वल होता है, मतलब सर्किट प्योरली रेजिस्टिव की तरह बिहेव करती है। लेकिन अदर फ्रीक्वेंसीज पर जो इम्पिडेंस होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, R plus J omega L minus one by omega C. But यहाँ पर अगर आप देखो तो ओमेगा नॉट तो Resonant फ्रीक्वेंसी है। और ओमेगा वन और ओमेगा टू क्या है, ये अदर फ्रीक्वेंसीज है Resonant फ्रीक्वेंसी से, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो इंपिडेंस है वो किससे इक्वल है, under root two into R से इक्वल है। तो क्या हम लोग इसे और इसको दोनों को कंपेयर कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, इन चीज़ों को थोड़ा यहाँ पर लिख देते हैं, थोड़ा देखिएगा। यहाँ पर जो हम लोगों ने आई प्राइम पता किया, ओके, ये क्या है, one by under root two times जो मैक्सिमम करंट है आपका, जो करंट Resonant फ्रीक्वेंसी पर है, तो one by under root two I naught आपका होगा ई बाई जेड से इक्वल, है ना। इसी जेड की हम लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि जेड जो है अदर फ्रीक्वेंसीज पर वो तो इतना होना चाहिए था, बट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर आपका जेड जो है, आ, यहाँ पे आर ले लेंगे, रूट टू आर से इक्वल है, okay, E by root two R इससे इक्वल है। तो हम लोग क्या करेंगे, इन दो को कंपेयर करेंगे, दोनों के मैग्नीट्यूड्स को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, आ, कुछ इस प्रकार से लेते हैं। Now mod Z, ठीक है, इसका मॉडुलस निकालोगे तो कितना आएगा, ले लेते हैं रूट में ही, under root two R square plus omega L minus one by omega C का स्क्वायर ले लेते हैं, ठीक है। और ये आपका इक्वल होगा किससे, क्योंकि दो, ये भी तो जेड ही है ना, अंडर रूट टू आर भी तो जेड ही है, तो इसका मॉड लेंगे तो यहाँ कितना आएगा, अंडर रूट टू आर, ठीक है। इसको भी ऐसे ही ले लेंगे हम लोग, क्योंकि, क्योंकि ये एक्चुअली में इसका मैग्नीट्यूड ही है ना, मॉड को हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं, ओके। इसको क्या करेंगे हम लोग, इससे इक्वल ले लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है मॉड जेड हम लोग एक्चुअली जेड का जो मैग्नीट्यूड है वो ले रहे हैं, और यहाँ पर भी तो इंपिडेंस का मैग्नीट्यूड ही है root two R, okay. So इस प्रकार से हम लोग इसको यूज करते हैं। अब अगर हम लोग बोथ साइड्स स्क्वायरिंग कर दें, ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है, on squaring both sides, on squaring both sides we get, है ना, बोथ साइड्स को जब हम लोग स्क्वायरिंग करेंगे तो हमें मिलेगा, यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा, R square plus omega L minus one by omega C square is equal to two R square, कुछ इस प्रकार का मिलेगा, ओके। इसे यहाँ पर दूसरे पेज में कंटिन्यू करते हैं, आर स्क्वायर को ले आते हैं किधर, राइट हैंड साइड पर, तो हमें मिलेगा omega L minus one by omega C का स्क्वायर, यहाँ हो जाएगा आर स्क्वायर, ठीक है, माइनस कर देंगे तो आर स्क्वायर हो जाएगा। अभी बोथ, अभी क्या कर सकते हैं, स्क्वायर स्क्वायर अगर कैंसिल करते तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, स्क्वायर स्क्वायर कैंसिल करना ठीक नहीं रहेगा, इसे ऐसे ले लेते हैं, omega L minus one by omega C is equal to root R square, जो होगा आपका पॉजिटिव नेगेटिव आर, ठीक है। सो यहाँ पर देखिएगा हमें एक वैल्यू मिल रहा है omega L minus one by omega C का, जो आपका पॉजिटिव नेगेटिव आर से इक्वल है।
Resonant frequency पर क्या होता था, omega L minus one by omega C zero से इक्वल होता था, लेकिन हम लोग अदर फ्रीक्वेंसीज की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए ये जीरो से इक्वल नहीं आएगा, है ना। सो, हम लोग क्या कर सकते हैं, omega L minus one by omega C is equal to positive negative R, तो यहाँ पर हम लोग ले लिए। तो चूंकि यहाँ पर दो फ्रीक्वेंसीज है ना, एक तो ओमेगा वन है और एक ओमेगा टू है, तो ऐसा करते हैं इस इक्वेशन को दोनों फ्रीक्वेंसीज के टर्म्स में पहले लिख लेते हैं। Okay, as omega one less than omega two, तो इस इक्वेशन को आप इस प्रकार से लिख लीजिए, इसको इक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं। Omega one L minus one by omega one C is equal to, क्योंकि यहाँ पर छोटा है ना तो इसको नेगेटिव are ले लेते हैं और जो बड़ा वाला है उसके लिए पॉजिटिव ले लेंगे। Omega two L minus one by omega two C is equal to positive R, ठीक। इसको इक्वेशन नंबर टू और इसको इक्वेशन नंबर थ्री ले लेते हैं। सो, अगर हम, हम लोग क्या करेंगे, पहले दोनों को ऐड कर लेते हैं और फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। On adding, on adding two and three, ठीक है, टू एंड थ्री we get, हमें क्या मिलेगा दोनों को ऐड करने के बाद, थोड़ा देखिएगा यहाँ पे ओमेगा वन, चूंकि हम लोग ऐड कर रहे हैं दोनों को तो ये दोनों तो पहले ऐड में आ जाएगा, तो omega one plus omega two को एल ले लेंगे और ये दोनों को भी अगर ऐड में लेते हैं तो नेगेटिव बाहर रहेगा और वन बाई सी बाहर आएगा, ओके, और अंदर में क्या आ जाएगा, one by omega one plus one by omega two अंदर में आ जाएगा, है ना, और फिर यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा दोनों को ऐड करेंगे तो। सो यहाँ देखिएगा omega one plus omega two L minus, इसमें क्या होना चाहिए, one by omega C omega one omega two, यहाँ पर भी वही omega two plus omega one आएगा। अब देखो omega one plus omega two क्या है, दोनों में ही कॉमन है, ओके, सो इसको कॉमन आउट ले लो, omega one plus omega two bracket L minus one by C, और यहाँ पे एक टर्म बचेगा that is one by omega one omega two. अभी इसको क्या करेंगे, एलिमिनेट कर देंगे, एलिमिनेट करेंगे तो हमें मिलेगा L minus one by C one by omega one omega two is equal to zero, and this is L is equal to one by C one by omega one omega two, okay. And यहाँ से एक इम्पॉर्टेंट रिजल्ट मिलेगा जो हम लोग आगे यूज़ करेंगे, जो होगा one by omega one omega two को आप एल सी यहाँ पर ऐसे मिल रहा है, इसको इधर ले आएंगे तो, and this, this can be used as omega one omega two is equal to one by L C, ठीक है। इसको ध्यान रखेंगे हम लोग आगे क्या कर सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको इक्वेशन नंबर फोर ले लेते हैं।
अब मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये जो दो हमें मिला था इक्वेशंस, क्या करेंगे, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे आपस में। तो यहाँ पे लिखते हैं, तो यहाँ पर देखिएगा ऑन सब्सट्रैक्टिंग इक्वेशन, ठीक है, ऑन सब्सट्रैक्टिंग इक्वेशन नंबर 2, ठीक है, 2 को 3 से कर देते हैं subtract. On subtracting equation number 2 from 3 we get, हमें क्या मिलेगा, थोड़ा देखिएगा, omega two L minus one by omega two C, okay, minus omega one L minus one by omega one C is equal to positive R negative, और यहाँ पर ये आर भी नेगेटिव में है ना, 2 वाला, ठीक है। सो यहाँ देखिएगा ओमेगा 2 और ये माइनस ओमेगा वन एल आ जाएगा। अच्छा यहाँ पर एक मिनट, हाँ ओमेगा 1 है ना ये, ठीक है, माइनस ओमेगा 1 और ये एल साथ में आ जाएगा। फिर ये नेगेटिव और ये नेगेटिव दोनों मिलके क्या होगा, पॉजिटिव, और एक ये नेगेटिव वाला, ठीक है। तो इसको आप पॉजिटिव में लेकर के वन बाई सी बाहर निकाल के यहाँ पे आप इस प्रकार से लिख सकते हैं omega one minus one by omega two ले सकते हैं आप, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा टू आर। अब देखिएगा इसको सॉल्व कर रहे हैं अगर, तो हमें मिलेगा omega two minus omega one L plus one by C bracket omega one omega two, और इसमें हो जाएगा omega two minus omega one is equal to two R, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। And this is omega two minus omega one common है तो बाहर ले लेते हैं, यहाँ हो जाएगा एल प्लस, ये तो बाहर चला गया omega two minus omega one, और यहाँ पे नीचे क्या बचा, omega one, one by omega one omega two बचा नीचे में। तो इसका वैल्यू हम लोग पता किए थे ओमेगा वन ओमेगा टू का, that is one by L C. अगर यहाँ पे वन बाई एल सी अगर आप पुट करते हो तो यहाँ हो जाएगा वन बाई सी इंटू, और ये क्योंकि इसकी जगह पे वन बाई एल सी आएगा तो एल सी ऊपर चला जाएगा इस प्रकार से, ठीक है, टू are. फिर omega two minus omega one, यहाँ से सी और सी कैंसिल करोगे तो इसके साथ टू एल आ जाएगा, यहाँ टू are. To और टू आप यहीं से कैंसिल कर दीजिए डायरेक्ट, तो आपको मिलेगा omega two minus omega one is equal to R by L, कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स, ओके, यहाँ पर ये जो हमें मिल रहा है omega two minus omega one is equal to R by L, ये जो आपको मिल रहा है, ओके, इसे कहते हैं Band Width. Band Width, okay, ये क्या है, Band Width, जिसे बेसिकली बी डब्ल्यू से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो हम लोग इंटरवल लिए थे ओमेगा वन से ओमेगा टू का, ये जो इंटरवल है, ओके, इस इंटरवल का जो, अ, डिफरेंस हम लोग ले रहे हैं इसे ही क्या कहते हैं, Band Width. ओके, इसी Band Width के बीच जो है मेरे प्यारे व्यूअर्स Resonant फ्रीक्वेंसी लाई करता है।
ओके, अब ये बैंड बड़ा है या फिर छोटा है, ठीक है, उस पर डिपेंड करेगा कि ओमेगा वन और ओमेगा टू जो Resonant फ्रीक्वेंसी है इस पर इंपिडेंस are से इक्वल होगा या नहीं, वो डिपेंड करेगा कि ओमेगा वन और ओमेगा टू जो है ये Resonant फ्रीक्वेंसी से कितना क्लोज है, है ना। ओके, जितना ज़्यादा क्लोज होगा उतना ही आपका Z जो है आर से इक्वल होने का चांसेस रहेगा और उतना ही चांसेस रहेगा कि उस पर जो करंट हो वो मैक्सिमम हो। ठीक है, ये चीज़ें अभी देख लेंगे वो ये सारे पॉइंट्स। ओके, ये क्या है आपका omega two minus omega one is equal to R by L, ये है Band Width. ओके, सो ये एक एक्सप्रेशन हो रहा है Band Width का, इसको इक्वेशन नंबर फाइव ले लेते हैं। ठीक है, अभी और चीज़ देखना है, यहाँ पर ये जो ओमेगा टू आप देख रहे हैं प्यारे व्यूअर्स, ये आपका क्या है, अपर हाफ फ्रीक्वेंसी। ओके, और ये जो आपका ओमेगा वन है इसे क्या कहते हैं, लोअर हाफ फ्रीक्वेंसी। ओके, यहाँ पर देखिएगा, थोड़ा इसको और आगे बढ़ाते हैं। देखिए पिछली वीडियोस में हम लोगों ने देखा था कि जो Quality factor होता है क्यू, ओके, ये Quality factor जो है प्यारे viewers omega naught L by R से इक्वल मिल रहा था हमें। ठीक है, सो अगर हम लोग चाहें तो इसे कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं क्या, Q by omega naught is equal to L by R, और आप चाहो तो इसे ऐसे भी लिख सकते हो ना, R by L is equal to omega naught by Q, इस प्रकार से। इसको आप ले लो, इस वाले को इक्वेशन नंबर सिक्स ले लो। ठीक है, इक्वेशन नंबर सिक्स। अब देखो इक्वेशन फाइव और इक्वेशन सिक्स को क्या कंपेयर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो चलिए इक्वेशन फाइव और इक्वेशन सिक्स को अगर हम लोग कंपेयर करें तो देखिए हमें एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज देखने को यहाँ पर मिलेगा। वो क्या, कंपैरिजन करने के बाद हमें मिलेगा omega two minus omega one, okay, जो Band Width है ये आपका इक्वल होता है आर बाई एल से, और ये इक्वल है किससे, ओमेगा नॉट बाई क्यू से। यहां से हम लोग कह सकते हैं कि हमारा ये जो Band Width है ना, ये एक्चुअली में Quality factor पर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। मतलब जो आपका, अ, सर्किट है इसका Quality factor जितना हाई होगा उतना ही कम Band Width होगा और उतना ही ज्यादा शार्पर होगा आपका रेजोनेंस। ओके, Resonant फ्रीक्वेंसी उतना ही शार्प होगा। समझ पा रहे हैं ना। देखिए हमारा, हम लोगों ने, अ, एक चीज पढ़ा है कि जो Resonant फ्रीक्वेंसी है इसके पास क्या है, अ, सेलेक्टिव प्रॉपर्टी है, है ना, सेलेक्टिव प्रॉपर्टी। ओके, जो सेलेक्टिविटी है सर्किट का उसको हम लोग Quality factor के टर्म्स में क्या करते हैं, डिटरमाइन करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं।
अगर किसी का Quality factor हाई है, जैसे, जैसे अगर आप इस कर्व की बात करो, है ना, है ना, जिस भी सर्किट को ये डोनेट कर रहा होगा उस सर्किट का Quality factor हाई होगा, क्योंकि इसका जो पीक है वो क्या है, शार्प पीक है, ब्रॉडर पीक नहीं है, शार्प पीक है। अगर इस प्रकार का ग्राफ रहता है, इस प्रकार का, तो इसका जो पीक है वो ब्रॉडर है, इसका Quality factor लो होता, तो इस केस में Band Width देखो, है ना, हाई चला जाता Band Width इस केस के लिए। ओके, लेकिन इस केस के लिए जो Band Width है वो कम होगा, क्योंकि इसका जो पीक है वो शार्पर है, और पीक शार्पर है इसका मतलब Quality factor हायर होगा। Quality factor हायर है इसका मतलब है कि जो Band Width है वो क्या होगा, कम होगा। ये चीजें हम लोग लिखे हुए हैं, तो यहाँ पे देखिएगा हम लोग इन, इन चीजों को यहाँ पे लिख करके रखे हैं। देखिएगा, the interval omega two minus omega one is known as band width and is the band of frequencies, ठीक है, बैंड होता है फ्रीक्वेंसीज का, which lies between two points, okay, on either sides of the resonant frequency. जैसे कि यहाँ पे Resonant फ्रीक्वेंसी के आइदर साइड्स पर लाई कर रहा है, बैंड है, है ना, ये जो ओमेगा वन है और जो ओमेगा टू है इसके बीच कई फ्रीक्वेंसीज होंगे। ओके, तो ये क्या है, एक बैंड है फ्रीक्वेंसीज का, इसी में क्या है, Resonant फ्रीक्वेंसी लाई कर रहा है। Where current falls to one by under root two times और zero point seven zero of its value at resonance. ठीक है, हम लोगों ने कहा ना कि जो ओमेगा नॉट पर जो करंट है, ठीक है, ओके, उस करंट से one by under root two times current होता है ओमेगा वन और ओमेगा टू पर। ठीक है, यहाँ पे करंट क्या होता है, फॉल कर रहा है, गिर रहा है। Okay, the interval omega two minus omega one is known as band width and is the band of frequencies which lies between two points on either sides of the resonant frequency where current falls to 1 by under root 2, 2 or 0.70 of its value at resonance. Okay, band width is inversely proportional to Q. Okay, जो Band Width है ये Quality factor पर क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। जैसे यहाँ पे हम लोग देखें इस फॉर्मूला से, okay, greater the value of Q, जो आपका Quality factor है इसका वैल्यू जितना ज्यादा होगा उतना ही स्मॉलर होगा Band Width. ओके, ये जो बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसी है, ये जो बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसी है ओमेगा वन से ओमेगा टू, ओके, ये Quality factor पर डिपेंड कर रही है। सर्किट का Quality factor जितना हाई होगा उतना ही कम होगा Band Width, ओके, और उतना ही शार्पर होगा रेजोनेंस। ठीक है, Greater the value of Q, smaller the band width and more sharper is the resonance. Sharper उतना ही ज़्यादा हो, मतलब रेजोनेंस जो है उतना ही ज़्यादा शार्पर होगा, ठीक है, शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस, ठीक है। As the value of Q, जैसे जैसे Quality factor का वैल्यू हम लोग इंक्रीज करेंगे क्या होगा, Band Width घटता जाएगा और रेजोनेंस जो है और शार्प होता जाएगा, ठीक है, मतलब सर्किट का सेलेक्टिविटी बढ़ेगा, ठीक है। हम लोगों ने कुछ और चीज़ें यहाँ पर लिख करके रखी हैं, जैसे कि Quality factor के लिए कुछ पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं कि the quality factor of resonant circuit is defined as the ratio of inductive reactance to the total resistance in the circuit, ठीक है, इस रेशियो से डिफाइन करते हैं। और Quality factor क्या होता है आपका, डायमेंशनलेस और यूनिटलेस क्वांटिटी होता है। फिर the series, अ, यहाँ पे एक Band Width का छोटा सा डेफिनेशन लिखा है कि the series circuit offers low impedance path in this frequency range. इस फ्रीक्वेंसी रेंज के लिए लो इंपिडेंस पाथ ऑफर करता है, जिसको हम लोग कहते हैं Band Width, क्योंकि ओमेगा टू और ओमेगा वन कह सकते हैं कि ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से काफी क्लोज है, ठीक है। Here F one is called lower cut off frequency, ठीक है, और F two is called upper cut off frequency. Cut off भी कह सकते हो, upper power, upper half power frequency भी कह सकते हो, लोअर हाफ पावर फ्रीक्वेंसी भी कह सकते हो, ठीक है। सो ये आपका क्या था, Band Width और Quality factor का एक वीडियो था, जिसमें हम लोगों ने Band Width का एक्सप्रेशन डिराइव किया और देखा कि जो Band Width है वो Quality factor पर किस प्रकार से डिपेंड करता है।